आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि अगस्त से पढ़कर टॉपर कैसे बने, यानी कि 2025 में अगर आप भी बोर्ड एग्जाम देने वाले हो और अगस्त से पढ़कर टॉपर बनना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। मैं एक खुद टॉपर हूं और आज की इस वीडियो में जो आपको स्ट्रेटजी बताऊंगा उस स्ट्रेटजी को फॉलो कर लेना, आप भी अगस्त से पढ़कर बोर्ड परीक्षा के टॉपर बनोगे। देख लीजिए यहाँ पर पांच स्ट्रेटजी लेकर आ चुका हूँ, पांच पावरफुल ऐसे टिप्स लेकर आ चुका हूँ जो आपको कोई नहीं बताएगा। और आज के इस पांच टिप्स को अगर आप फॉलो कर लिए, समझ लीजिए, समझ लिए तो आप भी बोर्ड परीक्षा में 100% गारंटी देकर बोल रहा हूं कि आप भी टॉप करोगे। देखिए टॉपर बनना कोई छोटी बात भी नहीं है और कोई बड़ी बात भी नहीं है। इसके लिए ये थोड़े है कि दिन रात मेहनत करोगे तभी टॉपर बनोगे, नहीं, कुछ यूनिक तरीके होते हैं जो आपको अपनाने पड़ेंगे तब जाकर टॉपर बनोगे। अगर मेहनत करने को तो बहुत सारे लड़के मेहनत करते हैं, लेकिन आप भी उन्हीं में भेड़ बकरियों की तरह मेहनत करोगे तो आप भी टॉपर नहीं बन पाओगे। आपको यूनिक बनना पड़ेगा, उनसे कुछ अलग करना पड़ेगा, तब जाकर आप टॉपर बनोगे। और वही पांच यूनिक तरीके जो मैं खुद फॉलो किया था आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना और इस वीडियो को जो स्टूडेंट देख लिया अगस्त से भी पढ़कर पंचानवे परसेंट लाने का मैं गारंटी देता हूं कि वो लाएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में पांच पावरफुल ऐसे टिप्स लेकर आ चुका हूं जो आपके पूरे यूट्यूब पर कोई नहीं बताएगा। और इस स्ट्रेटजी को फॉलो करके देख लेना, इस पावरफुल टिप्स को फॉलो करके देख लेना, आपके स्कूल में भी कोई भी एग्जाम होगा या फिर बोर्ड एग्जाम देने जाओगे आप उसमें अच्छा फोड़ कराओगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना और जो भी आपके दोस्त बोर्ड एग्जाम की तैयारी करते हैं उनको भी ये वीडियो शेयर कर देना। चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले सबसे पहले बात तो आती है टॉपर बनने की। तो टॉपर बनने के लिए सबसे पहले मेन स्टूडेंट के दिमाग में सवाल होता है कि पढ़ाई किस तरीके से करें, यानी कि टॉपर किस तरीके से पढ़ाई करते हैं, आप हमें ये बता दीजिए। जी बिल्कुल, बस सही जवाब है, बिल्कुल आप सही बात बोल रहे हो। टॉपर कैसे पढ़ाई करते हैं, सबसे पहले उनके पढ़ाई करने का तरीका क्या होता है, रूटीन क्या होता है, ये आपको जानना जरूरी है, तब जाकर ना उनका कॉपी करोगे तो आप भी टॉपर बनोगे। देखिए एवरेज स्टूडेंट की तरह अभी पढ़ाई करोगे तो अभी टॉपर नहीं बन पाओगे। आठ आठ घंटे दस दस घंटे पढ़ाई करने से कोई टॉपर नहीं हुआ है। टॉपर बनने के लिए आपको हार्ड वर्क और प्लस स्मार्ट वर्क दोनों करना पड़ेगा, यानी कि और लोगों से आपको यूनिक बनना पड़ेगा और यूनिक बनने के लिए आपको अलग मेथड अपनाना पड़ेगा। क्या मेथड है? सबसे पहले देखिए, सबसे पहले अगर टॉपर बनने हैं, टॉपर बनना है तो सबसे पहले अपना एक अलग रूटीन बनाइए, पढ़ने का अलग रूटीन बनाइए कि हाँ किस समय हम पढ़ाई करें ताकि हमारा माइंड पूरा फोकस हो, हमको चीज़ें जल्दी याद हो। किस समय हम मैथ को सॉल्व करें ताकि हमारा फोकस एकदम अच्छा रहे और अच्छे से हम सॉल्व कर पाएँ। जैसे देखिए सुबह का जो समय होता है, सुबह का जो टाइम होता है, उसमें अगर आप कोई भी चीज़ को याद करते हो यानी कि लर्न करते हो, आपको बहुत फास्टली याद होता है, ठीक है ना।
और जो दोपहर का समय होता है उसमें आप लिखने वाली चीज़ें या फिर सॉल्व करने वाली चीज़ें जो भी है न्यूमेरिकल वगैरह कर सकते हैं। रात के समय आप चाहें तो जो भी मैथ के डाउट्स होते हैं, मैथ के जो भी क्वेश्चन होते हैं रिवीजन के तौर पर या फिर जो भी हार्ड क्वेश्चन है उनको कर सकते हैं, क्योंकि रात में क्या होता है नींद आती है और नींद आने के लिए अगर आप मैथ करने जाते हो, मैथ के उन्हीं क्वेश्चन को रात में लगाना जो आपको आते हों, अच्छे से आते हो, उन्हीं का रिवीजन करना, क्योंकि अच्छे से क्वेश्चन आते हैं तो उनको लगाने में और ज़्यादा इंटरेस्ट बढ़ता है, और क्वेश्चन नहीं आएंगे उसको लगाना चले चलोगे तो आपको नींद आने लगेगी। तो जो क्वेश्चन आते हैं उनको ही रात में लगाना, अच्छे से प्रैक्टिस करना, ठीक है ना। तो ये यूनिक तरीके हैं टॉपर के पढ़ाई करने का, ठीक है ना। देन उसके बाद देखिए टॉपर क्या अपनाते हैं, शुरू से ही वो कॉपी लिखना सीखते हैं। कॉपी लिखना सीखने का मतलब कि आपको अभी से ही अगस्त से अगस्त से आप चाह रहे हो तो अगस्त से ही कॉपी लिखना सीख लेना। और कॉपी लिखना कहाँ सीखोगे, हमारे इसी चैनल पर आपको कॉपी लिखने की बहुत बेहतरीन बेहतरीन वीडियोस प्रोवाइड किया हूँ। उन वीडियोज़ को अच्छे से जाकर वॉच कीजिए, अच्छे से देखिए, एकदम बेहतरीन तरीके से जैसा मैंने कॉपी लिखकर 95, 94 हर एक सब्जेक्ट में लाया था, सेम वही तरीका आपको बताया हूँ। उस तरीके से अगर आप कॉपी लिखोगे तो आपके भी बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। तो कॉपी कैसे लिखना है इस मतलब इस चैनल पर जाकर क्लिक करके देख लेना, इस वीडियो को देखने के बाद अच्छे से वॉच कर लेना कि हाँ कॉपी कैसे लिखना है, ठीक है ना। देन उसके बाद होता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसे लगाएं, यानी कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसे याद करें, उनको कैसे प्रैक्टिस करें ताकि हमें बोर्ड एग्जाम में लिखने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहने का मतलब कि जो क्वेश्चन हर एक साल रिपीट करते हैं, मतलब कि बोर्ड एग्जाम का ये एक रूल है, बोर्ड एग्जाम का ये पैटर्न है कि उस समय ज़्यादातर जो क्वेश्चन होते हैं इंपॉर्टेंट ही पूछे जाते हैं, जो कि हर साल आपके बोर्ड एग्जाम में रिपीट करते हो। तो उनको कैसे याद करना है, कैसे अच्छे से प्रैक्टिस करना है, उसको समझिए। जब भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद करना हो तो अच्छे से दिमाग को शांत करके ठंडे दिमाग से अच्छे से याद कीजिए। याद करने के बाद उसे एक दो बार लिखने की प्रैक्टिस कीजिए, अपने से लिखने की प्रैक्टिस कीजिए, जिससे आपकी हैंडराइटिंग भी सुधरेगी और प्लस में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अच्छे से याद भी हो जाएगा, ठीक है ना। ये तरीका हो गया। देन उसके बाद क्या कीजिए कि जो भी जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेकर उसमें के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको अच्छे से एक कॉपी मिलती है, बोर्ड एग्जाम जैसे ही कॉपी मिलती है, या फिर अपने नॉर्मल नोटबुक पर भी अच्छे से जैसे एग्जाम में लिखना है सेम वैसे ही हैंडराइटिंग में लिखने की कोशिश कीजिए। इससे आपका पता चल जाएगा कि एग्जाम में कैसे कॉपी भी लिखनी है और अच्छी हैंडराइटिंग भी हो जाएगी और चीज़ें जल्दी याद भी हो जाएगी। हाँ, लेकिन अगर आपको क्या करना है, डायग्राम वगैरह जो भी फिजिक्स के यहाँ पर बायोलॉजी के जो भी डायग्राम है उनको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, अभी से बनाने की कोशिश करना है। मतलब हफ्ता में सप्ताह में एक दिन आपको डायग्राम बनाना ही बनाना है, ठीक, ये टारगेट बनाकर चलिए। उसके बाद यहाँ पर आता है कि मॉडल क्वेश्चन पेपर लगाएं। जी हाँ दोस्तों, देखिए अगर आपकी तैयारी अच्छी है, लेकिन अगर आप क्वेश्चन पेपर नहीं लगाते हो, मॉडल पेपर नहीं लगाते हो, तो आप अच्छा स्कोर नहीं कर पाओगे, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में मैंने बताना कि अधिकतर क्वेश्चन रिपीट करे, करे जाते हैं। तो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से सीधे सीधे डाल दिए जाते हैं, और कुछ ऐसे भी क्वेश्चन होते हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से ही मॉडिफाई करके डाले जाते हैं। तो अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगा लिए हो या फिर लगाते हो तो आपके लिए बहुत बड़ा फायदा है, क्योंकि उसी में से क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछे ही पूछे जाते हैं। तो उनको अगर आप लगा दोगे तो आपका मान लीजिए कि 70 से 80% उसी में से फिक्स हो जाएगा और बाकी के 10-15% के लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा। तो क्वेश्चन पेपर जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है या फिर बोर्ड खुद जारी करता है, उस क्वेश्चन पेपर को अगर आप अच्छे से लगाओगे तो आपके भी बोर्ड एग्जाम में 95% आने से कोई नहीं रोक पाएगा। उसके बाद लास्ट जो इम्पोर्टेंट है, जो कि हमें बताना आपको जरूरी था कि सोशल मीडिया को अच्छे से मैनेज करें, यानी कि सोशल मीडिया का कम इस्तेमाल करें, अच्छे से मैनेज करें। अगर आपको पढ़ाई करना है तो यूट्यूब पर पढ़ाई करें, रील वगैरह में कम समय दें, यानी कि शॉर्ट वीडियो देखने में कम समय दें, क्योंकि शॉर्ट वीडियो जो होता है आपके दिमाग को डेड कर देता है, मार देता है, क्योंकि उसको हर एक तीस सेकेंड में आपको सीन बदलने बदलने देखना चाहिए। लेकिन अगर पढ़ाई कर रहे हो तो हर एक तीस सेकेंड में थोड़े बदलोगे, तो पढ़ाई में आपका कंसंट्रेशन घट जाता है शॉर्ट वीडियो से। तो शॉर्ट वीडियो देखना कम कीजिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए, सोशल मीडिया को अच्छे से मैनेज कीजिए। जो यूट्यूब है वहाँ पर आकर अच्छे से जो भी क्वेश्चन है, जो भी डाउट है वहाँ पर पूछिए, सॉल्व कीजिए, लेक्चर देखिए, वन शॉट वीडियो देखिए, अच्छे से तैयारी कीजिए, धुआंधार तैयारी कीजिए, आपका पंचानवे परसेंट लाने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो आज के इस वीडियो में बता दिया कि अगस्त से पढ़कर आप टॉपर कैसे बनोगे। वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा, इस वीडियो को दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। मैं मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।